It's finally time for the Belgium Grand Prix. एक महीने के समर ब्रेक के बाद हम इस ट्रिपल हेडर में जा रहे हैं, जिसके अंदर इस वीक हम बेल्जियम के अंदर, अगले वीक नीदरलैंड्स के अंदर, उसके अगले वीक हम मोन्जा इटली के अंदर रेस करेंगे। बेल्जियम Grand Prix के जस्ट पहले हमने ये देखा कि रिकार्डो को मैकलेरन ने पुश आउट कर दिया है। रिकार्डो नेक्स्ट ईयर से मैकलेरन में नहीं रेस करेंगे। इस रिलेशनशिप के अंदर मुझे लगता है अभी भी कुछ बाकी था, जो शायद इन आगे आने वाली नौ रेसेस में रिकार्डो पूरा करेंगे। लॉरेंस बरेटो के साथ एक इंटरव्यू के अंदर डैनियल कहते हैं, We tried everything but couldn't work out things and reached a dead end. We couldn't find the right pace in my timings and I couldn't achieve my full potential in this car. But once I separate myself from the emotion and the position, I think it's probably the best for me going forward. अब कुछ एक रूमर्स आ रहे हैं कि डैनियल को हास ने अप्रोच किया है और डैनियल शायद हास जा सकते हैं और माइकल शूमाकर का जो रिलेशनशिप हास के साथ थोड़ा टेंटेड है, शूमाकर शायद अल्पिन जा सकते हैं। तो इसके अंदर मुझे तो कोई सच्चाई दिखती नहीं है। अल्पिन अभी कंस्ट्रक्टर्स चैंपियनशिप पे नंबर फोर्थ पे है और कहाँ हास नीचे कहीं है, तो उनको एक ऐसा कोई ड्राइवर चाहिए, डैनियल जैसा ही एक ड्राइवर चाहिए जो उनको आगे ले जा सके, विंस के लिए पुश कर सके, ना कि शूमाकर जैसा अभी to be proven driver. Last है 2021 की बेल्जियम Grand Prix में मैक्स वर्स्टैपन ने पोल हासिल किया, पर तीन घंटे के बारिश के बाद हमें बेल्जियम Grand Prix के खाली दो ही लैप देखने मिले, जिसके अंदर दोनों लैप सेफ्टी कार के पीछे ही हुए और मैक्स को विनर घोषित कर दिया गया। उस रेस को और रेस दैट नेवर हैपेंड भी बोला जाता है। Spa-Francorchamps पूरी कैलेंडर का सबसे लॉन्गेस्ट रेस ट्रैक है। 7.004 का ये रेस ट्रैक 7 किलोमीटर की जो लिमिट एफ I A ने सेट करी है उससे भी लंबा है। ये सर्किट बहुत फेमस है अपने इंस्टेंट वेदर चेंजेस के लिए और हाई स्पीड कॉर्नर्स के लिए। इनके one of the famous corners हैं Eau Rouge, Kemmel Straight, La Source etcetera. ये सर्किट एक अजीब सा रिकॉर्ड होल्ड करता है जहां पे 20 साल तक लगातार रेस के टाइम पे इस सर्किट पे बारिश हुई थी। बहुत बार देखा गया है कि रेस के कई पार्ट पे तो बारिश है और कई पार्ट पे एकदम सूखा पड़ा है, जिसकी वजह से ड्राइवर्स को टायर के अंदर टेम्परेचर लाने में बहुत मुश्किल होती है और रेसिंग लाइन में मेंटेन करने में उतनी दिक्कत। बेल्जियम Grand Prix सबसे ज्यादा बार माइकल शूमाकर ने जीती है 6 बार, फिर एटन सेना ने 5 बार और करंट ग्रिड पर सबसे ज्यादा बार बेल्जियम Grand Prix जीतने वाले ड्राइवर हैं लुइस हैमिल्टन, जिन्होंने 4 बार बेल्जियम Grand Prix जीती है। इस वीकेंड मैक्स और चार्ल्स को मिला के टोटल 6 ड्राइवर्स हैं जो इंजन पेनल्टीज ले रहे हैं। मैक्स और चार्ल्स के साथ नॉरिस, ओकॉन, बोटास और शूमाकर ही पेनल्टी ले रहे हैं, इसलिए आज की क्वालिफाइंग के अंदर हम ये देख सकते हैं कि मैक्स और चार्ल्स सिक्सटीन्थ पोजीशन के लिए भयंकर लड़ाई करेंगे क्वालिफाइंग में। कल एफ पी वन में हमने देखा कि कार्लोस ने बहुत अच्छा परफॉर्म किया, पर मेरे हिसाब से वो पहले 13 रेसों के अंदर जो 4 डी एन एफ उनके रहे थे उसके कारण वो काफी अंडर प्रेशर रहेंगे अपनी सीट में। एक आइडियल लैप में सर्जियो ने काफी स्ट्रगल किया अपनी गाड़ी के अंदर पेस लाने में। रसल हैमिल्टन से बेटर रहे, जहां मुझे लगता है कि बारिश की बात आती है तो हैमिल्टन रसल से काफी ज्यादा आगे, इनफैक्ट पूरे ग्रिड से ही काफी ज्यादा आगे है। बट हाँ, जहां हम ये देख सकते हैं कि मैक्स और चार्ल्स जहां इंजन पेनल्टीज के कारण ग्रिड में काफी पीछे होंगे, ये मौका अच्छा है मर्सिडीज के लिए ग्रिड पे आगे आने के लिए और 2022 की अपनी पहली रेस जीतने के लिए। बट लुइस और रसल दोनों ही अपने टायर में टेम्परेचर लाने के लिए परेशान दिखे, इसलिए F P one, F P two में अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाए।
बट मेरे हिसाब से रेस का रिजल्ट कुछ ऐसा रहेगा कि हैमिल्टन क्योंकि बारिश के अंदर बहुत अच्छा परफॉर्म करते हैं, इसलिए वो थर्ड आते हैं। फिर सेकंड पोजीशन में मेरे हिसाब से रिकार्डो को रखूंगा, क्योंकि इस वीकेंड पे आने के बाद उनके पास बहुत कुछ प्रूव करने को है। प्लस प्लस इस वीकेंड की जो हमने प्रेस कॉन्फ्रेंस देखी है उसके अंदर वो बहुत सीरियस एटीट्यूड के अंदर है। प्लस जहां हम देखें कि Max, Charles, Lando and Ocon सबके सब चारों ने ही अगर ग्रिड पेनल्टीज दी है तो रिकार्डो के पास बहुत ही अच्छा मौका है परफॉर्म करने के लिए एंड सेकंड आने के लिए। ये एक पोडियम बहुत बूस्ट करेगा आगे आने वाली आठ रेसेस को रिकार्डो। फिर फर्स्ट पोजीशन पे मेरे हिसाब से मैं रखूंगा Sainz को, क्योंकि Ferrari के पास बहुत ही अच्छी स्पीड है एंड Sainz को भी बहुत कुछ प्रूव करना है अपने first half of the season के बाद। इस हफ्ते का शॉकर मेरे हिसाब से होंगे लांस स्ट्रोल, जो टॉप टेन में फिनिश करेंगे। मुझे बताइए आपके Top 3 फिनिशेस प्रेडिक्शन क्या हैं इस वीकेंड के। Let's enjoy this Belgium Grand Prix. Until then, please take care of yourself.